चाइना जब देखो लड़ता जगड़ता रहता है, कभी घई अटाक करता है, कभी घई पता है ना तुम्हें यह, यह पूरी दुनिया में अपना प्रभूत्विष कही ना कहीं, होशिश कर रहा है कि मैं नंबर बन जाओं, इस पूरी दुनिया में जब यह पेंडमिक आया, तो उससे पहले 2019 तक America number one country था, पिछले कई सालों से growth rate लगातार graph बहुत आगे, अब इस चाइना को America को पीछे करना था, बहुत लोगों का ये मानना है कि पेंडमिक में कहीना गई, चाइना का बहुत बड़ा हाथ था, exactly किसी को नहीं पता, पर पेंडमिक का सबसे तगड़ा रुकसान जो जेला है, वो किस देशने अमेरिका, आप कभी death rate का चार्ट निकाल के रेखना, गूगल पर है, सबसे ज्यादा लोग कहां के मरे हैं, हम जैसे न वैसी दुखी होते हैं, चीन हमारा दुश्मन, चीन को कोई मतलब नहीं है, चीन हमारा इसा दुश्मन, चीन को इंडिया से कोई मतलब नहीं, वो जानता है कि आप उसके सामने टेकनलोजी के लिए कहीं तिकेंगे ही नहीं, वो आपके उपर सिर्फ अटाक करके आपके जमीन को हड़ब सकता है, बाकि उसका और आपका मुकाबला नहीं है, किसी भी चीज में, उसने आपके देश के घर क अंदर इतनी जगह बना रखी है, कि आप चाहके भी चीन का कुछ नहीं बिगाड सकते हैं, हम पता कितने बेवकुप, हमारा देश कितना पिछड़ा हुआ है, हमें जब दिवाली आती है तो कहते हैं कि ये लडियां मत लगाओ, ये कहां से आती हैं, तुम सब के घरों में कंगे इस्तमाल होते हैं, ये कंगे भी चाहिना के हैं, तुम जो ये जितनी चीज़ें, कपड़े तो हैं ही, कपड़ों के अलावा भी, मतलब जितने तुमारे घर के समान हैं, इन समानों का 80-90% हिस्सा चाहिना से आता है, तुम को ब्रैंडिड समान की बात नहीं कर रही कंगा कितनी चोटी चीज़ है, देश में जितने कंगे लगभग आ रहे हैं, ये सब चाहिना से आ रहे हैं, कहां कहां से वाइकाट करोगे, एक वो लडियां हटाने से तुमारा काम चल गया, तुम जितने ब्रैंड की चीज़ें इस्तमाल करते हैं, बिना ब्रैंड की बुनकर नगरी कहते हैं, पानिपथ की सचाही तुम जानते हो, सब detail है, सब बंद पड़ा है, पानिपथ कोई बुनकर नहीं है आज की रेट में, सारे का शारा माल कहां से आ रहा हैं? ये सारी बेदेशी चाहिना से आती हैं, जो पानिपथ से आ आगे जाती हैं और हम जदहे चाइना है, किसी मॉल में जाते हो, आप देखते हो लिखा होता है store 99, इसमें जयातर माल किसका भिकरा होता है, चाइना का, आपके घर में जितना प्लास्टिक है न, उस प्लास्टिक का सबसे बड़ा जो मार्केट है आपका देश, वो आया कहां से है, चाइना, तो इस एक साल में महंगाई कई गुणा बढ़ गई, सौसो रुपे, पचास प्यास हर चीज पर बढ़ गए, ऐसा क्या हो गया, ऐसी क्या दिक्कत आ गई, तुम्हारे देश में सबसे बड़ी बदहाली का कारण क्या है, सरकार जान मुझ के काम नहीं करना चाहती, तुम्हारी जो आगे बढ़ाना है, तो सर्विस सेक्टर बढ़ाना पड़ेगा, मैनिफेक्चरिंग बढ़ानी पड़ेगी, तुम्हारे जितनी अपने मैनिफेक्चरिंग के स्टोर थे ना, जहां बनता था, यह कंगे भी नहीं बनते हमसे, हडपा वालों के टाइम पे कंगे हमारे पास अपने मारूती अकेली देश का एक बड़ा परसंटेज और मारूती अकेली नहीं थी, मारूती के साथ क्या था, सुजूकी कहां की है, जपान की, अब मारूती सुजूकी से यह हीरो हॉंडा, जपान की तो थी, हीरो मोटो कॉप्स जो बन गई है, उसने अपना शेर वापस ले लिया, आप यह देखो, इसका पहले पूरे मार्केट पे धाक थी, और हर घर में जो गाड़ी खड़ी होती थी, वो मारूती की थी, धीरे धीरे अब गूगल कर ले ना, इसका परसंटेज पिछले आठ से दस सालों में घट गया, नीचे आ गया, और अब बाकी जो ब्र मैनिफेक्चरिंग युनिट बढ़ रही है या खतम हो रही है, देश को आगे बढ़ाना है, तो सबसे बेसिक है कि आपके पास वनसी यूनिट लगी हुई हो, मैनिफेक्चरिंग, और आपको चाइना ने इतने बड़े लेवल पे बेवकू बनाया हमारे देश को, हमें पत आप आगे नहीं था, आप भी अच्छे देशों में थे, अच्छे इनस आपके अंदर कैलीबर था, 1950 से और आज हम 2022 में है, चाइना दुनिया का नंबर बंदेश है, और भारत अपनी गरीबी से जूज रहा है, बरश्टाचार से जूज रहा है, भारत हर घटिया चीज में से केंड है, जैसे आभादी होना फायदा है या नुक्सान है, कैसे फायदा है, बच्पन से बढ़ाया गया बढ़ती जनसंक्या, किस चीज का कारण बने थी, बेरोजगारी का, प्रदूशन का गलत पढ़ाया, बढ़ती जनसंक्या एक असेट है, असेट का मतलब समझते हो क्या होता है असेट, असेट को मानलो पूंजी, अपने आपको देखो, तुम सब अगर नौकरी लग जाओ, मानलो तुम घर में दो भाई बैनों, तीन हो, तुमारे पिता जी कमाते हैं महीने के 50,000, आधो के 20,000 कमाते होंगे, कोई हो सकता है 10,000 का भी काम चलता हो, कोई है यह असेट बन गए, तो पूरा भारत क्यों नहीं असेट बन सकता, यह चाइना 1950 में हमारे बराबर था, आज आप जब मेडल्स की लिस्ट देखते हैं, तो हर चीज में यह आगे है, टेकनलोजी में, समान में, आपको पता है न, जो यह उलंपिक होए था, इसमें भी पता नहीं क्या है, हम देखते किसको हैं पडोसी पाकिसान जिसका हमेशा टेली में जीरो नंबर है, हम अमेरिका चाइना को नहीं देखते, चाइना ने अपनी पूरी पॉपुलेशन को क्या बना दिया, इसने यह सोचा जब जन संख्या ज्यादा है न, तो हर एक आदमी की नहींती होना चाहिए, मेरा हर इंसान जो इस देश में है या तो फील में निकल जाया, या वो प्रोडक्शन में आगे निकल जाया, जाए, या वो बिजनस कर ले, या वो अच्छी नौकरी कर ले, हम ने क्या सोचा बच्पन से मुझा यादा है, हमेशा पढ़ाया गया, ब हमारी पीधी यह सोचके कि बढ़ती जनसंख्या बढ़ती जनसंख्या तभी तुम पीछे रह गए इस चाइना ने प्रोडक्शन यूनिट लगा के अपनी मेनिफेक्चरिंग और आपके देश को देखा कि यह सबसे ज़दब बेवकूफ हैं और यह सबसे बड़े कंज्यूम दंपिंग का मतलब होता है, economics में एक term है, फुरू में इसने आपके देश में कदम कैसे जमाएं आपके यहां पॉलिसी आई थी, LPG, LPG, liberalization, privatization, globalization, शुरू में आपके उद्धोग धंदे बहुत खराब थे, बहुत ही निचले स्तर के, कोई brand हमारे यहां नहीं था, और हर ची 1991 में हमारे उपर pressure आया, फुरी दुनिया में, WTO का, World Trade Organization का, इसने का, बहुत दुनिया बदल रही है, market फुला फोड़ दो, जिस देश को जहां समान बेचना है, बेचो, हम भी इसके मेंबर थे, हमारे उपर भी pressure आया, और फिर हमने अपने लोगों को का, देखो भई, आप America, European country, Australia, Germany, Britain, और जब इनका समान आया ना, तो इनके समान की quality बहुत high थी, और आपके समान की quality बिलकुल बेकार, तो अब जो खरी, अच्छा, इन्होंने एक चला की और की, इन्होंने अपने समान की उस्टाइन कीमत क्या रखी बहुत, इन्होंने सोच लिया कि हमें नुकस समान की बिजनस करें, तो उसका कितना बिजनस चलेगा, सब खरीदें तब भी कुछ नी बिकेगा, आपके देश में अमेरिका का कोई समान बिकने लगे, तो आप कितने करोड़ प्लस लेके बैठें, अब 1.500 करोड़, अगर अमेरिका को एक दो साल, जियो की तुम्हें प् ग्राहक बनाया, जैसे पहले वर में जाल में फज गया, अब उसको इतने दिन तक फ्री दिया कि उसको हैबिट पढ़ जाए, कि मुझे गूगल, यह गूगल तो ठोड़ो, यह क्या है, सोशल साइट्स की बढ़िया, वाट्साइप, टिक टॉक खास कर, यह सब चीजें, फ मैं छोटी थी, 35 रुपे में कुछ भी समान ले जाओ घर का, तो लोग इतने पागल हुए 35 रुपे में, और सच में 35 में समान देता था, तुम सोशे ते ऐसा क्यों करता है यह, बड़े हो के जब एकनामिक्स पढ़ी तो समझ में आया, कि यह कुछ साल तक इसने अगर मार्केट पर, और आज यह हालत है, कि ना आपका पानीपत का कपड़ा कहीं जाता, और ना आपके देश में कंगे बनते, सब ब्रांडिड है, धीरे धीरे करके आपकी सारी मैनिफेक्टरिंग खतम, देश आगे बढ़ने के लिए पौन सा सेक्टर जरूरी है, मैनिफेक्ट यह बताता है, कि जब तक भारत में मैनिफेक्टरिंग यूनिट बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ेंगी, तब तक आपके देश की प्रगती नहीं हो सकती, और किसी को मतलब नहीं है मैनिफेक्टरिंग से, सब को अपने पेट भरने से, अपनी जेब भरने से मतलब है, तो ज आपके बढ़ेगा बरने